हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग एक नए टॉपिक के साथ आए हैं जिसका नाम है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप यानी कि RCEP. जैसा कि इसका नाम है इकोनॉमिक पार्टनरशिप, यानी कि ये जितने भी पार्टनर्स हैं वो स्टेट भी हो सकते हैं, कंट्रीज़ भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ हम लोग कंट्रीज़ की बात करेंगे, ठीक है। और पॉलिटी का ये क्वेश्चंस में से आती है, इस वजह से पॉलिटी में ज़्यादातर कंट्रीज़ नहीं बोला जाता है, उसमें स्टेट बोला जाता है। तो इसमें जितने भी स्टेट्स हैं उसको हम लोग कंसीडर करेंगे एज अ कंट्री। तो चलिए यहाँ कंट्रीज़ में है तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसके मेंबर्स कितने हैं। तो इसके टोटल मेंबर्स की संख्या है 15, जो कि वर्ल्ड पॉपुलेशन का कितना परसेंट है, तो 30% है। कौन से कंट्रीज़ आ जाते हैं उस पर देख लेते हैं। तो इसमें आ जाता है Australia, Brunei, Cambodia, China, Indonesia, Japan, South Korea, Laos, Malaysia, Myanmar, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam. Finally अभी इसका 16 मेंबर्स भी आया है, लेकिन अभी तक उसको ऑफिशियली नहीं किया गया है, जिस वजह से यहाँ मैंने भी उसका नाम नहीं लिया है। ओके, सो नेक्स्ट आ जाते हैं कि ये RCEP work कैसे करती है, ठीक है, और किस बेस पर ये वर्क करती है उसके बारे में। तो इसका बेस देख लीजिए। इसमें मेनली वर्क जो होता है वो होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की जाती है, यानी कि एफटीए किया जाता है पार्टनर्स के बीच में। और मेनली इसमें किस तरह की ट्रेडिंग की जाती है, तो इसमें गुड्स की, सर्विसेज की और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ की सेलिंग की जाती है। अगर ये आप वीडियो आप लोग को अच्छा लगा सो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, ठीक है।